जय शिवशंकर मित्रों। मित्रों, मैं हरीश पांडे आज का विषय लेकर के प्रस्तुत हूँ और आज मैं आपको एक महत्वपूर्ण सूचना देने के लिए आया हूँ, साथ ही एक समस्या का समाधान भी लेकर के आया हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलिएगा। मित्रों, अगर आपका गृहस्थ जीवन बहुत दुखी है, तकलीफ में है, कष्ट में है, गृहस्थ जीवन का बैलेंस बिल्कुल बिगड़ चुका है, घर में कलह कलेश है, उन्नति नहीं है, प्रगति नहीं है, यहाँ तक कि आप अपने परिवार के आपसी संबंधों से भी संतुष्ट नहीं हैं और ऐसी स्थिति आ गई है कि गृहस्थ जीवन की गाड़ी खींचना अब मुश्किल लगने लगा है। जब ऐसी कंडीशन आ जाती है तब एक गृहस्थ यही सोचता है कि यार घर बार छोड़कर कहीं चला जाऊं। ऐसे लोगों के लिए आज मैं समाधान लेकर आया हूं। अगर ऐसी स्थिति आपके साथ भी है तो आपको एकादशी का व्रत करना चाहिए। जी हाँ, 12 फरवरी दिन शनिवार 2022 यानी ठीक अगले दिन जया एकादशी है। जया एकादशी का व्रत रखने वालों की हमेशा जय होती है, जय जयकार होती है, उनका कभी पराजय नहीं होता। मित्रों, मेरा अनुभव है कि प्रत्येक गृहस्थ को प्रत्येक महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत रहना चाहिए, क्योंकि एकादशी व्रत के समान कोई व्रत नहीं है। सबसे श्रेष्ठ है एकादशी का व्रत गृहस्थों के लिए। और जब एक गृहस्थ एकादशी का व्रत रहने लग जाता है तो धीरे-धीरे उसके पाप दोष नष्ट होने लगते हैं और पापों का ही, पापों पुण्यों का ही सारा खेल है, उसके ग्रह दोष भी बैलेंस होने लगते हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होता है बताऊं? अगर उस, अगर उस व्यक्ति के पितृगण किसी नीच योनि में पड़े हुए हैं, दुर्दशा में पड़े हुए हैं, प्रेत योनि भोग रहे हैं, तो वे अपनी दुर्दशा से मुक्त हो जाते हैं। और ज़्यादातर गृहस्थों की समस्या का कारण पितृदोष होता है और लोग कुछ और समझकर यहाँ वहाँ भटकते रहते हैं और उनके पितर ऐसे ही रह जाते हैं। तो मित्रों, आप एकादशी का व्रत शुरू कीजिए। आपको क्या करना है वो मैं बता दे रहा हूँ। प्रातःकाल स्नान आप संपन्न कर लें और उसके पश्चात पूजा जब आप शुरू करें तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ जरूर करें। बहुत पुण्य मिलता है एकादशी के दिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने से। फिर एक श्लोक बोल दें, राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तत्तुल्यम श्री राम नाम वरानने। ये श्लोक बड़ा पुण्यदायी है और बड़ी कृपा मिलती है प्रभु की इस श्लोक के उच्चारण से। फिर क्या करना है आपको, इस दिन एकादशी के दिन इष्ट मंत्र या गुरु मंत्र की 10 माला जप करें। सामने किसी पात्र में जल रखकर और जब आपका जप समाप्त हो जाए तो उस पात्र के जल को घर में छिड़क दें हर तरफ। इससे घर में अगर कलह कलेश होता हो तो वो शांत हो जाएगा और आपके घर की बरकत दिन दूनी रात चौगुनी होना शुरू हो जाएगी। और एक चीज़ ध्यान रखना है, अगर आप व्रत कर रहे हैं तब तो ठीक है, फल फलाहार रहना है, और नहीं कर रहे हैं तो आपको एकादशी के दिन चावल और साबूदाना भूल कर नहीं खाना है, बड़ा दोष लगता है। तो मित्रों, ये रही जानकारी, आप इसका लाभ उठाएं और मुझे आज्ञा दें। जय शिव शंकर।